Rahim. Assalamu alaikum. I am Samar Khan presenting my 10th lecture of class 4th from Step by Step English Grammar. Creative Writing Essay My Favorite Book. Essay writing my favorite book. ठीक है माय फेवरेट बुक आपने आप अपने ओन पर भी कोई भी अपनी फेवरेट बुक है उसका लिख सकते हैं बट यहाँ पर मोस्टली जो है वो आप यही फॉलो करें तो इट्स क्वाइट बेटर आप इसी को आप लिख सकते हो क्योंकि आपको फिर अगर डिफरेंट करोगे तो आपको बहुत सी डिफ़िकल्टीज होंगी। तो आप इसी को फॉलो आप करेंगे। माय फेवरेट बुक अब फेवरेट बुक्स में क्या है हमारे पास बुक्स आपको पता है कि हमें बहुत सारी नॉलेज देती है। हम बुक्स पढ़ के यहाँ बैठ के आराम से बैठ के आप कहीं पर भी वर्ल्ड टूर बेसिकली कर सकते हो, ठीक है? आप कहीं पर भी बैठ के किसी भी कंट्री के किसी भी जगह के बारे में पढ़ सकते हो। सो बुक्स बहुत अच्छी होती हैं लाइक फ्रेंड्स होती हैं। Books are our best friends books हमारी बहुत अच्छी बेहतरीन दोस्त होती हैं। They give us a lot of knowledge वो हमें बहुत सारी मालूमात देती हैं। ऐसा ही है ना कि आप बुक्स पढ़ते हो, आपको नॉलेज मिलती है, आपको पता लगता है कि किस कंट्री में किस जगह पर कौन सी चीज़ हो रही है और क्या चीज़ न्यू है। I love to read books मुझे बुक्स पढ़ना बहुत पसंद है। Therefore I have many books इसीलिए मेरे पास बहुत सारी किताबें हैं। You can see the writing writing should be neat and clean properly pattern के साथ आप करेंगे नीट राइटिंग में। But one book is my favourite लेकिन एक बुक मेरी फेवरेट है दैट्स माई इंग्लिश बुक वो मेरी इंग्लिश बुक है। Its name is Oxford Progressive English ये है ऑक्सफोर्ड प्रोग्रेसिव इंग्लिश उसका नाम है। It has more than fifty lessons इसके अंदर फिफ्टी लेसन्स से ज़्यादा है। It's talking about lessons not units ठीक है? यूनिट्स आपके ट्वेंटी होते हैं लेसन्स आपके एक यूनिट में फाइव लेसन्स होते हैं। तो वो कह रहे हैं मोर देन फिफ्टी लेसन्स हैं इसके अंदर। There are one twenty pages in it इसके अंदर वन ट्वेंटी पेजेस है। It is self explanatory ये अपनी एग्जाम्पल यानी अपने आप को एक्सप्लेन खुद करती है। मीन्स हम इसको जो पढ़ते हैं तो इसको एक्सप्लेनेशन की ज़रूरत नहीं है कि ऐसी किताब है, ये क्या है। ये खुद से बुक जैसे हम पढ़ते जाते हैं वो खुद अपने आप को एक्सप्लेन करती जाती है कि मेरे अंदर ये चीज़ है, मेरे अंदर इस तरह से है। There are beautiful and multi coloured pictures in it इसके अंदर बहुत से अच्छी खूबसूरत पिक्चर्स भी हैं और कलर पेजेस भी हैं। आपने अपनी बुक पढ़ते हो, आपको पता है कि प्रिंटिंग बहुत प्यारी हुई हुई है और उसके अंदर पेजेस की कलर कलरिंग भी हुई हुई है। इसके अलावा आपकी इमेजेस भी होते हैं उसके अंदर। It contains many moral giving stories अच्छा मोरल गिविंग स्टोरीज़ क्या होती हैं कि बहुत से लेसन्स आपको दिए जाते हैं। जब आप कोई स्टोरी पढ़ते हो, आप लोग पढ़ते हो ना स्टोरी उसमें एक हिडन मैसेज होता है जो आपके टीचर आपको जब स्टोरी पढ़ते हैं आपको बताती हैं कि इस तरह से नहीं करना चाहिए और सारा कुछ। तो वो एक गिवन मोरल गिवन स्टोरीज होती हैं उसके अंदर। It has also exciting and interesting poems इसके अंदर बहुत इंटरेस्टिंग पोइम्स भी होती हैं और आपके पास बहुत स्टोरीज़ भी बहुत अच्छी होती हैं।
I have learned a number of poems from it. कहने मैंने इसके अंदर से बहुत अच्छी अच्छी पोइम्स को याद भी कर लिया है। I always keep it very with great care. मैं इसको बहुत एहतियात से रखता हूँ, वैसे भी रखता हूँ या रखती हूँ। वैसे भी अपनी बुक्स को आप बहुत अच्छे से, बहुत केयरफुली रखा करें ताकि इसकी बहुत रिस्पेक्ट करनी चाहिए आपको अपनी बुक्स की, ठीक है। ये नहीं कि आप अपनी बुक्स को उठा के फेंक रहे हैं, उसको टीयर कर रहे हैं, यानी उसको फाड़ रहे हैं आप। <clears throat> I like it very much. मुझे मेरी किताब बहुत पसंद है। So you can see the writing. Writing should be neat and clean. Again I am repeating, बहुत अच्छे से आपने अपना काम करना है, ठीक है। Thank you so much.